साथियों, आज इस वीडियो में हम नवंबर 2024 में होने वाली smc meeting के अभिलेखीकरण के बारे में जानेंगे, लेकिन उससे पहले हमें मीटिंग के एक या दो दिन पूर्व एजेंडा लिखना होगा, जिसे हम इस प्रकार लिखेंगे। विद्यालय प्रबंध समिति के समस्त सम्मानित सदस्यों को सूचित किया जाता है कि दिनांक 6 नवंबर 2024 दिन बुधवार को प्राथमिक विद्यालय के प्रांगण में अपराह्न 12 बजे एक बैठक का आयोजन किया जाना है, जिसमें आप सभी सदस्यों की उपस्थिति। पहला बिंदु है नेट परीक्षा पर चर्चा, दूसरा बिंदु परख राष्ट्रीय सर्वेक्षण पर चर्चा, तीसरा बिंदु है डीबीटी एवं आधार विहीन छात्र छात्राओं के संबंध में चर्चा, चौथे बिंदु के अंतर्गत पीएफएमएस के माध्यम से प्राप्त धनराशि को व्यय करने के संबंध में चर्चा, पांचवा बिंदु है इको क्लब की गतिविधियों के क्रियान्वयन के संबंध में चर्चा, छठा बिंदु है पंजिकाओं के डिजिटलाइजेशन के संबंध में चर्चा, सातवां बिंदु है अपार आईडी सृजन के संबंध में चर्चा और आठवां एवं अंतिम बिंदु होगा एमडीएम में हुए परिवर्तन के संबंध में चर्चा। अब बैठक के दिन की कार्रवाई हम इस प्रकार लिखेंगे। पूर्व में घोषित एजेंडा के अनुसार आज दिनांक 6 नवंबर 2024 दिन बुधवार को प्राथमिक विद्यालय के प्रांगण में smc की बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें smc अध्यक्ष सहित अधिकांश सदस्य उपस्थित रहे। बैठक की कार्रवाई इस प्रकार रही। पहले बिंदु के अंतर्गत बताया गया कि सर्वप्रथम सभी को अवगत कराया गया कि इसी माह में कक्षा एक से पाँच तक के सभी बच्चों का निपुण असेसमेंट टेस्ट कराया जाना है, जिसके लिए बच्चों की तैयारी के संबंध में चर्चा की गई। दूसरे बिंदु के अंतर्गत दिनांक 4 दिसंबर 2024 को कक्षा तीन के छात्र छात्राओं का परख राष्ट्रीय सर्वेक्षण कराया जाना है। इस सर्वेक्षण के पूर्व प्रत्येक शनिवार को अभ्यास प्रश्न पत्र को ओएमआर शीट पर हल कराने का अभ्यास बच्चों को कराया जा रहा है, इस पर भी चर्चा की गई। तीसरे बिंदु के अंतर्गत आज की इस बैठक में आधारविहीन छात्र छात्राओं को सूचीबद्ध करते हुए उनके आधार कार्ड बनवाने हेतु अतिरिक्त प्रयासों पर चर्चा की गई एवं डीबीटी से प्राप्त धनराशि से बच्चों के स्वेटर एवं जूता मोजा क्रय करने हेतु अभिभावकों को जागरूक किया गया, जिससे बच्चों को ठंड से बचाया जा सके। चौथे बिंदु के अंतर्गत पीएफएमएस के माध्यम से विद्यालय को प्राप्त धनराशि का उचित उपभोग करने हेतु कार्य योजना पर चर्चा की गई। पाँचवें बिंदु के अंतर्गत इस बैठक में eco club for mission life की गतिविधियों के क्रियान्वयन पर चर्चा की गई तथा इको क्लब के इको क्लब हेतु प्राप्त धनराशि के उपभोग के संबंध में विचार विमर्श किया गया। छठे बिंदु के अंतर्गत चर्चा की गई कि एमडीएम एवं छात्र उपस्थिति पंजिकाओं के डिजिटलाइजेशन के संबंध में प्राप्त निर्देशों से smc सदस्यों को अवगत कराया गया।
सातवें बिंदु के अंतर्गत विद्यालय में अध्ययनरत छात्र छात्राओं की बारह अंकों की अपार आईडी के सृजन की प्रगति के संबंध में सभी उपस्थित smc सदस्यों को अवगत कराया गया। आठवें बिंदु में बैठक में उपस्थित सदस्यों को अवगत कराया गया कि सप्ताह में प्रत्येक गुरुवार को पीएम पोषण योजना के तहत चिक्की या भुना चना प्रति छात्र 50 ग्राम उपलब्ध कराया जाएगा। यह योजना नवंबर 2024 से माह मार्च 2025 तक पड़ने वाले कुल 19 गुरुवार तक संचालित रहेगी। अंत में उक्त महत्वपूर्ण बिंदुओं पर विचार विमर्श करने के पश्चात सभी सदस्यों को धन्यवाद व्यक्त कर आज की इस बैठक के समापन की घोषणा की गई। धन्यवाद।